Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin Fashion Designer. Friends, आज की video में मैं आपको बताऊंगा, अगर आप पीछे से गला 10 इंच से ज़्यादा बड़ा बना रहे हो या फिर 10 इंच तक गला बना रहे हो तो इस तरह के जो गले होते हैं इन्हें बोला जाता है Deep Neck. तो दोस्तों इस तरह का जब गला आप बनाते हो, चाहे सूट हो या फिर ब्लाउज़ हो, दोस्तों इसमें जो सूट की कटिंग का जो फार्मूला थोड़ा सा चेंज होता है। मुझे काफ़ी कमेंट मिलते हैं इसी सब्जेक्ट को लेकर, सर हमें बताएं कि Deep Neck की कटिंग और उसकी स्टिचिंग कैसे की जाती है। तो फ्रेंड्स आज की video में आपको कंप्लीट पैकेज मिलेगा, Deep Neck suit की कटिंग मैं कैसे करूंगा और आपको गला भी बना के बताऊंगा किस प्रकार से उसकी कटिंग की जाती है, कितना आर्म होल और कितना शोल्डर लिया जाता है। video थोड़ी सी लंबी जरूर हो सकती है, लेकिन दोस्तों एक बार इस video को आप देख लेंगे तो किसी भी तरह के आपको कोई डाउट्स नहीं रहेंगे। सारे डाउट आपके आज की video में क्लियर करने वाला हूं। और दोस्तों साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं, अगर आप स्टिचिंग का शौक रखते हो, स्टेप बाय स्टेप पूरी स्टिचिंग सीखना चाहते हो घर बैठकर, तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पर कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। तो दोस्तों अब शुरू करते हैं आज की video और सीख लेते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो मेरे पास ये जो फैब्रिक है, मैं बिल्कुल प्लेन कपड़ा इसलिए यूज़ कर रहा हूँ ताकि आपको एक एक निशान बारीकी से दिख सकें। लगभग सवा दो मीटर के करीब मेरे पास एक कपड़ा है। और दोस्तों इस सूट में जो मैं कटिंग करूंगा वो एक तैयार मेजरमेंट के हिसाब से मैं कटिंग करूंगा, यानी कि मैंने किसी सूट का ही नाप लिया है, उस अकॉर्डिंग ही मैंने इसकी कटिंग करनी है। तो सबसे पहले हम इसका फ्रंट वाला पार्ट काटेंगे। ये देखिए इस प्रकार से जो किनारे वाले हिस्से को आपने इस प्रकार से सिंगल फोल्ड करना है, ये देखिए, ठीक है। सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको सूट का जितना भी घेरा होता है, यानी कि जो उसका फ्लेयर होता है नीचे से, उस अकॉर्डिंग आपको निशान लगाने हैं। तो दोस्तों जो सूट का जो घेर है वो है 20 इंच। तो ये देखिए ये जो किनारी दिख रही है आपको, इस किनारी से आपको 20 का आधा कितना होता है, 10 इंच पे एक निशान लगाना है, ये देखिए। और जो चाक फोल्ड करने के लिए हम एक्स्ट्रा जो कपड़ा रखते हैं, लगभग 1.5 इंच हम एक्स्ट्रा कपड़ा रखते हैं इस प्रकार से, ये देखिए। तो कुल मिला के ये जो मैंने निशान लगाया है, इस निशान को बिल्कुल आपने इस प्रकार से सीधा कर लेना है, यानी कि घेर के हिसाब से हम पल्ले को फोल्ड करते हैं। फ्रंट पार्ट की मैं पहले कटिंग करूंगा इस प्रकार से। अब इस निशान के हिसाब से बिल्कुल इस तरह से आपको किनारी पे जो है अपना नाखून से इसको अच्छी तरह से प्रेस कर लेना है। अब फ्रेंड्स सबसे पहले जो भी आपकी लंबाई है, लंबाई के लिए इस प्रकार से नीचे आपको इस सीधा एक निशान लगाना है, ये देखिए ये एक निशान लगा दिया। इसमें आप देख सकते हो टेढ़ा मेढ़ा कपड़ा है, ये एक्स्ट्रा कपड़ा कट जाएगा। नीचे अगर आप तुरपाई कर रहे हो तो लगभग दो ढाई इंच आपको कपड़ा एक्स्ट्रा रखना है, ये देखिए। अगर आप नीचे सिलाई करते हो तो एक या सवा इंच आप रख सकते हो। इसके बाद दोस्तों सबसे पहले जो निशान लगाना है आपको वो लगाना है लंबाई का। लंबाई का निशान आपको कहाँ से लगाना है, ये देखिए इस निशान से आपको लंबाई का निशान लगाना है, जितनी भी आपके सूट की लंबाई है। तो फिलहाल दोस्तों जिस सूट की मैं कटिंग कर रहा हूँ उसकी जो लंबाई है तैयार वो है 39। ये देखिए आप देखिए उनतालीस लंबाई है, तो उनतालीस की जगह आपको कितना लेना है, साढ़े उनतालीस लेना है, क्योंकि आधा इंच ऊपर सिलाई में भी चला जाता है जब हम तीरे वाली सिलाई आपस में अटैच करते हैं। तो ये जो मैंने निशान लगाया है लंबाई का, इस जगह आपको सीधा इस प्रकार से एक निशान लगाना है।
इसके बाद दोस्तों अब इसमें स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सारा जो इसका मेजरमेंट है वो मैं आपको बताता हूँ क्या इसका नाप है। उसके लिए पहले आपको क्या करना है, हमें अलग से चार निशान लगाने होते हैं। चार निशान कौन कौन से हैं, ये तो लंबाई का हो ही गया। दूसरा निशान होता है वो होता है आर्म होल का। आर्म होल के लिए दोस्तों मैं निशान लगाऊंगा साढ़े छः इंच पर। कमर की शेप देने के लिए जो निशान लगाना है लंबाई वाली जगह से आपको वो लेना है पंद्रह इंच। आप चाहें तो साढ़े चौदह भी रख सकते हो, साढ़े चौदह पंद्रह इंच एक कमर का जो सफिशिएंट नाप होता है। उसके बाद जो हिप साइज के लिए आपको निशान लगाना है लंबाई वाली जगह से आपको लेना है इक्कीस इंच पर। अब दोस्तों ये जो मैंने निशान लगाए इन निशानों को सीधा आपको इस प्रकार से स्केल की मदद से खींच लेना है। फ्रेंड्स आपकी जानकारी के लिए एक चीज़ बताता हूँ, जो सबसे इंपॉर्टेंट जो इसके अंदर चीज़ होती है जब हमको डीप नेक सूट की कटिंग करते हैं वो होता है इसका मेन, वो होता है इसका आर्म होल और इसका तीरा। स्टेप बाय स्टेप जो सारा फोकस होगा इसके आर्म होल और तीरे पर ही होगा। बाकी ये जो सारे के सारे निशान लगते हैं नॉर्मल ही लगाए जाते हैं। अब फ्रेंड्स सबसे पहले नीचे से स्टार्ट कर लेते हैं हम, क्योंकि दोस्त इसका हिप साइज़ का जो नाप है दोस्तों वो है उन्नीस इंच और उन्नीस का आधा कितना होता है, होता है साढ़े नौ। तो साढ़े नौ पर निशान लगा दिया। कमर तैयार है दोस्तों इसकी सोलह, सोलह का आधा कितना होता है आठ, ये आठ इंच पर निशान लगा दिया। इसका जो सीने का नाप है दोस्तों तैयार वो है इसका अट्ठारह इंच और अट्ठारह का आधा कितना होता है, अट्ठारह का आधा होता है दोस्तों नौ। ये देखिए इस प्रकार से नौ इंच पे मैंने निशान लगा दिया। अब ये जो मैंने निशान लगाए इन निशानों को आपस में आपको इस प्रकार से मिलाना है। हालांकि दोस्तों एक निशान और भी इंपॉर्टेंट होता है जिसे हम लोअर ब्रस्ट और अपर ब्रस्ट बोलते हैं, वो आर्म होल से जस्ट हम ढाई इंच नीचे लेते हैं। इस प्रकार से आप देख सकते हो, एक सीधा निशान इधर भी लगा लेते हैं, क्योंकि दोस्तों इस निशान का जो बहुत बड़ा महत्व ये होता है कि हम जो गलती करते हैं कि आर्म होल में जो झोल आता है वो इसी निशान की वजह से आता है। इस निशान को हम बिल्कुल सीधा इस प्रकार से ले जाते हैं, ये देखिए इस प्रकार से। और इस प्रकार से दोस्तों क्या होता है, जब सीधी सिलाई लगाते हैं तो आर्म होल में झोल आता है, तो कभी भी इस सिलाई को सीधा नहीं लेकर जाना, इसको आपने अंदर की तरफ थोड़ा सा घुमा के सिलाई को लगाना है, तो हल्का फुल्का जो झोल होता है बिल्कुल भी आपका नहीं आएगा इस प्रकार से। फिलहाल दोस्तों जो हमारा मेन मकसद है आज की video का वो है कि डीप नेक जो होता है उसकी आर्म होल की कटिंग कैसे की जाती है। इसका घेरे पे भी निशान लगाता हूँ मैं इस प्रकार सीधा आप देख सकते हो, ये मैंने निशान लगा दिया। तो फ्रेंड्स जो मेन बात है वो है इसके तीरे की और आर्म होल की। तो दोस्तों इसका जो पीछे से मैं गला बनाऊंगा डीप, वो बनाऊंगा मैं ग्यारह इंच। ग्यारह इंच बहुत बड़ा गला होता है, लेकिन दोस्तों जब हम ग्यारह इंच का गला किसी का बनाते हैं तो सीधी सी बात है कि इतना बड़ा गला बनेगा तो किसी भी कंडीशन में उसका जो शोल्डर है वो रुकने वाले नहीं, वो बार बार यूँ गिरेंगे, क्योंकि डीप बहुत ज़्यादा होता है ग्यारह। लेकिन दोस्तों बहुत सी महिलाएं, बहुत सी लेडीज़ ऐसी होती हैं जिन्हें डीप गले पहनना पसंद है, तो उनके लिए जब आपने इस तरह से सूट की या ब्लाउज़ की कटिंग करनी है तो क्या फार्मूला है, तो ये देखिए दोस्तों क्या करना है आपको।
यहाँ से जो आपको शोल्डर लेना है, ठीक है, आपको शोल्डर नापने की जरूरत बिल्कुल नहीं है कि ऐसा नहीं है कि भाई शोल्डर आपको डीप गला बना रहे तो उसका अलग से कोई शोल्डर का नाप लेना होगा। बिल्कुल सिंपल फार्मूला ये होगा, आपको जो शोल्डर रखना है यानी कि जो तीरा रखना है वो रखना है साढ़े पाँच इंच। ये देखिए साढ़े पाँच पर निशान लगाना है और इसी प्रकार से साढ़े पाँच पर एक निशान यहाँ पर लगाएं और इस निशान को बिल्कुल सीधा नीचे लेकर आएँ। ये देखिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये देखिए, अगर आप पीछे से गला बना रहे हो छः इंच, सात इंच, आठ इंच, नौ इंच तक अगर आप किसी का गला बनाते हो तो उसका फार्मूला ये है कि आपको जो तीरा लेना होता है वो लेना होता है छः इंच और इसका जो आर्म होल लेना होता है वो लेना होता है साढ़े छः इंच। लेकिन अगर आप डीप गला बनाते हो तो आर्म होल आपको साढ़े छः ही रखना है, साढ़े छः से आपको आर्म होल कम नहीं करना। अगर इससे भी ज़्यादा अगर आप आर्म होल कम कर दोगे, मान लो आप इस फार्मूले को यूज़ करो कि भी हमने तीरा तो लिया है साढ़े पाँच और आर्म होल ले लिया आधा इंच बढ़ा के छः इंच, तो दोस्तों आर्म होल कम हो जाएगा। साढ़े छः से कम आपको आर्म होल नहीं लेना एक मीडियम साइज के सूट के लिए। बच्चों की बात अलग है, अगर आप किसी बच्चे का बना रहे हो, क्योंकि बच्चे इतना डीप गला पहनते ही नहीं, उनके फार्मूले अलग है। अगर आप किसी मीडियम साइज के सूट की कटिंग कर रहे हो, गला डीप है, तो सिंपल फार्मूला ये है कि साढ़े पाँच इंच आप तीरा रख लें और आर्म होल रख लें आप साढ़े छः इंच। अब दोस्तों आप ये सोचोगे साढ़े पाँच इंच मैंने क्यों लिया है, इसके लिए पीछे दोस्तों जो कारण होता है, जब इसकी मैं गले की कटिंग करूँगा तब आपको बताऊंगा। अभी देखिए साढ़े पाँच मैंने यहाँ से लिया, साढ़े पाँच यहाँ से लिया और इसका जो मैंने आर्म होल लिया है वो लिया मैंने साढ़े छः इंच। यहाँ से जो दूरी लेनी है आपको वो लेनी है डेढ़ इंच, ठीक है। यहाँ पर इस प्रकार से सीधा एक एरो का निशान लगाएं और ये देखिए इस प्रकार से गोलाई देते हुए जो भी आपका फिटिंग वाला मार्क है उसमें जाके आपको उसको मिला लेना है, ठीक है। इसके बाद फ्रेंड्स जब आपको कटिंग करनी है तो यहाँ से आपको ये देखिए इस प्रकार से आधा इंच इसको डाउन लेना होता है शोल्डर को, ये देखिए। अब फ्रेंड्स ये जो मैंने मार्क कर रहे हैं इस मार्क के अकॉर्डिंग ही आपको फिटिंग करनी है और ये देखिए एक्स्ट्रा मार्जिन आप डेढ़ इंच दो इंच जितना चाहो रख सकते हो। ये देखिए मैं यहाँ पर हल्की की मार्किंग कर देता हूँ इस प्रकार से। अब ये जो मैं निशान लगा रहा हूँ फ्रेंड्स, इस निशान पे मैं करूँगा कटिंग। ये इसका फ्रंट वाला पार्ट है, लेकिन जब बैक वाले पार्ट की कटिंग करूँगा थोड़ा सा उसमें चेंज मैं करूँगा। तो फ्रेंड्स फ्रंट वाले पार्ट की कटिंग मैंने कर ली है। अब इसके अकॉर्डिंग ही हमें बैक वाले पार्ट की कटिंग करनी है। करना कुछ नहीं है, बिल्कुल आसान है। देखिए इस फ्रंट वाले पार्ट को रखते हैं इस प्रकार से घुमाकर साइड में, और ये देखिए अब पीछे वाला जो हिस्सा है आपका इस जगह से निकल आएगा। फ्रंट वाले पार्ट को उसके ऊपर ऐसे कैसे आपको बिछा लेना है। तो फ्रेंड्स फ्रंट वाले पार्ट को देखिए मैं इस प्रकार से बिछा लिया है। जो आपको चेंज करना है सिर्फ इस जगह चेंज करना है। ये देखिए पीछे वाला हिस्सा है ना आपको, ये देखिए आप देख सकते हो मैं निशान लगा रहा हूँ यहाँ पर, आपको आधा इंच बढ़ाकर लेना है। ये देखिए फ्रंट वाले पार्ट से आधा इंच बढ़ाकर लेना है। इसके पीछे दोस्तों कारण ये होता है कि अगर आप इस तरह से कटिंग करते हो तो कभी भी आपका जो सूट का गला पीछे की तरफ नहीं भागेगा। बॉडी स्ट्रक्चर के अनुसार दोस्तों ऐसा ही होता है, क्योंकि हर किसी का, चाहे लेडीज हो चाहे जेंट्स हो, उसके जो शोल्डर होते हैं थोड़े से उठे हुए होते हैं। अगर आप इनको बिल्कुल बराबर काट दोगे तो गला पीछे की तरफ जाता है। आधा इंच बढ़ा के कटिंग करोगे तो गला पीछे की तरफ कभी भी नहीं भागेगा। अब दोस्तों इसके नाप के अकॉर्डिंग मैं करूँगा कटिंग।
फ्रेंड्स ये कट मैं इसलिए लगा रहा हूँ ताकि पता रहे कि इस जगह से इतना ये नीचे से फोल्ड होगा, ये हमारी हिप साइज वाली जो है सिलाई आएगी यहाँ पर। अब फिलहाल इसको रखता हूँ मैं ये जो बचे हुए कपड़े को साइड में, और फ्रंट और बैक की कटिंग करने के बाद अब सिर्फ आपको उठाना है फ्रंट वाला पार्ट। ये देखिए, क्योंकि दोस्तों अब तक जो है फ्रंट और बैक बिल्कुल बराबर है, सिर्फ पीछे से मैंने आधा इंच बढ़ा के कटिंग करी थी। लेकिन जब भी हम फ्रंट वाला जो पार्ट होता है इसकी जब कटिंग करते हैं तो एक चीज़ ध्यान रखनी है, आगे वाला ये जो हिस्सा होता है जिसे हम आर्म होल बोलते हैं, यहाँ से हमने लिया था डेढ़ इंच। अब डेढ़ का आधा कितना होता है, लगभग पौन इंच। तो पौन इंच के बीच आपको एक निशान लगाना है इस प्रकार से, और यहाँ पे दोस्तों आपको करनी है फ्रंट आर्म होल की कटिंग। ये देखिए, अब ये जो मैंने निशान लगाए इन्हीं निशानों पे आपको कटिंग करनी है। तो फ्रंट आर्म होल की कटिंग तो दोस्तों मैंने कर ली है, पीछे वाले आर्म होल की कटिंग करने की आपको ज़रूरत नहीं है, ओनली फ्रंट वाले की ही कटिंग होती है। अब दोस्तों रही बात इसकी बाजू की, तो फ्रेंड्स बाजू की कटिंग कैसे की जाती है इस सब्जेक्ट पे एक मैंने video बना रखी है। अगर मैं इसमें आपको सारी चीज़ें बता दूंगा video बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो बाजू की कटिंग करने का परफेक्ट तरीका दोस्तों किस प्रकार से कटिंग की जाती है उसका जो लिंक है आपको video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब बात करते हैं इसकी जो मेन मुद्दा है आज की video का, वो है Deep Neck. तो दोस्तों फ्रंट का जो गला है वो तो कभी डीप बनता नहीं, क्योंकि फ्रंट का गला अगर ज़्यादा डीप करेंगे तो उससे प्रॉब्लम हो जाती है। तो बैक का ही जो गला है उसको हम डीप बनाएंगे। तो दोस्तों कितना डीप करना है वो मैंने आपको बताया ग्यारह इंच। अब दोस्तों ग्यारह इंच का जब गला बनेगा पीछे वाले हिस्से में, तो दो ऑप्शन है, या तो आप डायरेक्ट कपड़े पे बना के यानी कि सूट पे कटिंग कर सकते हो, या आप बुकरम पे कर सकते हो। लेकिन जो बेस्ट फार्मूला है दोस्तों वो है बुकरम पे, क्योंकि अगर आप कपड़े पे ही कटिंग करोगे तो गले में वो फिनिशिंग नहीं आएगी। तो पहले बुकरम पे हम कटिंग करेंगे ग्यारह इंच के गले की, उसके बाद उसको कैसे बनाना मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए मेरे पास एक बुकरम का पीस है, ठीक है। अब इस पीस को दोस्तों इस प्रकार से आपको करना है डबल, इसको इस प्रकार से डबल मैंने कर लिया है, आपको नाखून से प्रेस कर लेनी है। अब सबसे पहले आपको कटिंग करते समय क्या करना है, सबसे पहले दोस्तों आपको एक निशान लगाना है यहाँ पर इस प्रकार से सीधा, ठीक है, यानी नीचे लगभग आपको एक इंच के करीब मार्जिन छोड़ते हुए निशान लगाना है। गले की लंबाई आपको देखनी है इस जगह से, लंबाई टोटल जो गले की है तैयार वो है ग्यारह, तो ग्यारह की जगह आपको कितना लेना है साढ़े ग्यारह, क्योंकि आधा इंच इसमें सिलाई में ऊपर चला जाता है जब हम इस तीरे की सिलाई लगाते हैं। तो इस प्रकार से सीधा एक निशान लगा दें यहाँ पर। अब दोस्तों डीप गले का मतलब केवल ये नहीं होता कि डीप गला, डीप गला दोस्तों दो तरीके से होता है। पहला तरीका ये है, मैं आपको इस पर ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। ये देखिए, हम्म, ये इसका पीछे वाला पार्ट है, मैं इसी पे ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। दोस्तों ग्यारह इंच का गला है, ये देखिए ये है ग्यारह इंच का गला यहाँ तक, ठीक है। और मान लीजिए ऊपर से गले की चौड़ाई रख लेते हैं हम टोटल पाँच इंच, इस प्रकार से पाँच रख लो चाहे साढ़े पाँच रख लो। इस चीज़ को थोड़ा दोस्तों ध्यान से आपको देखना होगा तो ही आपको ये चीज़ समझ आएगी, क्योंकि डीप का मतलब ये नहीं कि सिर्फ डीप ही होता है, डीप का मतलब ब्रॉड भी होता है। तो दोस्तों ये गला है। अब मान लो यहाँ से मैंने इसकी कर दी गोलाई, ये देखिए गोलाई कर दी। अब दोस्तों ये जो गला है ना इस प्रकार से लंबाई तो इसकी बन गई ग्यारह इंच, आप देख सकते हो, लेकिन इसकी चौड़ाई चौड़ाई का बहुत ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि दोस्तों इतना लंबा गला जब बनाते हैं ना, डीप गला, तो वो साथ में चौड़ा भी होना चाहिए। और चौड़ा भी कैसे करना है गले को, चौड़े वाले पार्ट के लिए दोस्तों सिर्फ नीचे वाले हिस्से को ही आपको चौड़ाई देनी, ऊपर वाले को नहीं देनी। अगर आपने ऊपर से भी इसकी चौड़ाई कर दी तो आपका जो गला है हमेशा गिरेगा, बार बार आपको उसको उठाने पड़ेंगे उसके शोल्डर। तो दोस्तों यहाँ फिर आपको डोरी लगानी पड़ेगी। लेकिन मैं आपको ऐसा तरीका बताऊँगा, गला आपका नीचे से ब्रॉड होगा, ऊपर से उसकी कटिंग कैसे करनी है उसके लिए दोस्तों इस चीज़ को थोड़ा बारीकी से समझें। ये देखिए मैं कैसे आपको बताता हूँ कैसे आपको इसके अंदर बुकरम में निशान लगाने हैं। तो ये देखें, ये चीज़ मैंने आपको बता ही दी है। गला जो टोटल लिया है मैंने कितना, साढ़े ग्यारह इंच। अब मान लेते हैं ऊपर से गले की चौड़ाई हमने रखनी है इसकी तैयार छः इंच, तो छः का आधा कितना होता है, तीन। अगर रखनी है आपको साढ़े पाँच तो उसका कितना होगा, पौने तीन। तो देखिए पौने तीन पर निशान लगाते हैं, ऊपर से गले की चौड़ाई आएगी तैयार साढ़े पाँच, तो साढ़े पाँच का आधा कितना होता है, पौने तीन इंच। तो दोस्तों ऊपर से चौड़ाई उतनी ही रखनी है, लेकिन नीचे से आपको इसकी चौड़ाई बढ़ानी है। कितनी बढ़ानी है, एक इंच। ये देखिए इधर से पौने तीन है तो इधर से आपको लेना है पौने चार इंच, इस प्रकार से। अब आपको स्केल के मदद से ये निशान इस प्रकार से लगाना है। दोस्तों ये जो सांचा बना है, अब इस सांचे के अंदर आप किसी भी प्रकार के गले की शेप दे सकते हो। हम बिल्कुल सिंपल गोल गला बनाएंगे। तो ये देखिए इस प्रकार से आपको राउंड में इस प्रकार से निशान लगाने। ये देखिए आप देख सकते हो नीचे से तो गले की चौड़ाई अच्छी है और ऊपर से गले की चौड़ाई कम है, क्योंकि ऊपर से चौड़ाई कम रखने का कारण ये है कि जब आप इसको बनाओगे तो बनाने के बाद गले में तो फैलना है, लेकिन इतना भी नहीं फैलेगा कि आपके शोल्डर गिर जाएं। अब दोस्तों इसकी मैं करूँगा कटिंग, देखें कैसे। फ्रेंड्स एक तरफ से मैंने कटिंग कर ली है। अब ये देखिए एक्स्ट्रा जो जितने बार आपको बुकरम को दिख रहा है सारे को कटिंग करें, सिर्फ एक इंच का ही मार्जिन रखना है इसके अंदर। ये देखें तो फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से आप देख सकते हो नीचे से गले की चौड़ाई में ऊपर से गले की चौड़ाई में आपको फ़र्क दिख रहा होगा। लेकिन जब इस गले को हम बनाएंगे तो बनाते समय किन किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, आइए चलते हैं मशीन पर। तो फ्रेंड्स गला बनाने के लिए हालांकि आपको पता ही है कैसे गला बनता है, काफ़ी सारी मैंने video बना रखी है, क्योंकि दोस्तों गला डीप है। तो ये देखिए ऊपर से साढ़े पाँच पे आप देखते हो मैंने एक निशान लगा लिया है। तो ये देखिए इस तरह से आपको दिखा देता हूँ, ये जो आपको चौक से निशान दिख रहा होगा साढ़े पाँच आपको इस प्रकार से निशान लगाना है। और इस निशान के अकॉर्डिंग ही दोस्तों अब आपको बिल्कुल किनारे किनारे पे यहाँ पर सिलाई लगानी है। ये देखिए मैं सिलाई लगा के आपको दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ से आपको सिलाई की स्टार्टिंग करनी है। यहाँ पे आपको हल्का सा बस एक टाँका लगाना है, टाँका मतलब हल्की सी सिलाई लगानी है ताकि इस जगह से अटैच हो जाए और गला अपनी जगह से हिले नहीं। तो दोस्तों इस प्रकार से हल्का सा टाँका लगाते हुए बाकी जो भी आपको धागे दिख रहे हैं इनको धा-, सभी धागों की कटिंग कर लेनी है। और इसके बाद फ्रेंड्स इस टा-, ये, ये जो सिलाई मैंने लगाई है, इस सिलाई को लगाने का मकसद यही होता है कि गला अपनी जगह परफेक्ट सेट हो जाए। अब दूसरी जगह से आपको इसी प्रकार से ये देखिए बिल्कुल उसके सामने से यहाँ से सिलाई की स्टार्टिंग करनी है और सिलाई जो आपको लगानी है बिल्कुल ही आपको किनारे पर लगानी है। किनारे का मतलब ये जो बुकरम है, बुकरम के साथ आपको सिलाई लगानी है इस तरह से। देखें अब दोस्तों ये देखिए यहाँ पर जो सिलाई लगाने का मकसद ये क्या था, यही था कि इस जगह फिक्स हो जाए, हिले नहीं। और अब आपको इस प्रकार सिलाई लगानी देखें।
फ्रेंड्स आप देख भी सकते हो ऊपर से गले की चौड़ाई साढ़े पाँच रखी है मैंने और नीचे से जो गले की चौड़ाई जितनी हमने काटी थी उतनी बिल्कुल परफेक्ट है। फ्रेंड्स सिलाई लगाने के बाद जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा आपको दिख रहा है सारे की आपको कटिंग कर लेनी है। सिर्फ आपको कपड़ा कितना छोड़ना है, इतना ही छोड़ना है कि इसमें फोल्ड कर सकें। देखिए तो फ्रेंड्स सारा मार्जिन काटने के बाद इतना ही मार्जिन लिया है मैंने और उसको देखिए इस प्रकार से फोल्ड करके आपको सिलाई लगानी है। तो फ्रेंड्स गले को तो मैंने कपड़े पर सेट कर लिया है। अब इस गले को आपको सूट पे कैसे सेट करना है, ये देखिए सेंटर में आपको बिल्कुल एक कट लगाना है ये सूट पे, और इसी प्रकार से जो गला अपने कपड़े पे जमा है बिल्कुल सेंटर में आपको कट लगाना है। अब इस कट से कट को आपको मिलाना है, ये देखिए बिल्कुल सेंटर में कट से कट रखते हुए आपको इस प्रकार से। अब ये जो गला है गले को भी आपको सेंटर में रखना है। तो सेंटर में रखने के लिए दोस्तों ये देखिए ऊपर से सेंटर इसका मिल चुका है और इतना बड़ा डीप गला है। तो उसके लिए अब आपको करना क्या है, तो उसके लिए फ्रेंड्स सबसे पहले आपको एक लेना है चौक, और चौक की मदद से इस प्रकार से आपको निशान लगाना है। ये देखिए जहाँ तक गले की लंबाई आ रही है फिक्स, ये देखिए इस जगह से देखें कितना है टोटल, ये है 21 इंच, आप देख सकते हो 21 इंच, ठीक है। और फ्रेंड्स 21 का जो हाफ बनता है कितना, साढ़े दस, तो साढ़े दस इसका सेंटर पॉइंट है ये, आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स गला जो बिल्कुल सेट मैंने कर लिया है। अब दोस्तों इतने बड़े गले को सेट करने के लिए क्या करना है, बिल्कुल सेंटर में ये देखिए आप देख सकते हो जो मैं निशान लगा रहा हूँ, आपको एक सेंटर में सिलाई लगानी है कच्ची सिलाई, तो ताकि दोस्तों इस तरह सिलाई से गला बिल्कुल परफेक्ट रहे, अपनी जगह से हिले नहीं। पहले एक सिलाई लगाएंगे, सिलाई लगाने के बाद दोस्तों फिर यहाँ से आपको सिलाई की स्टार्टिंग करनी है और इस सिलाई को आपको इधर ला के निकाल लेना है। सिलाई लगाते समय ध्यान रखना है कि सिलाई जो है आपकी बुकरम के ऊपर नहीं आए, बिल्कुल किनारे किनारे पे आपको सिलाई लगानी है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल बीच में सेंटर में जो मैंने सिलाई लगाई है, अब मैंने मशीन को बाहर निकालते हुए इस प्रकार से आप देख सकते हो। अब फ्रेंड्स आपको करना क्या है, आप चाहे इधर से सिलाई स्टार्ट कर सकते हो, चाहे इधर से कर सकते हो, जिस तरह भी आपका हाथ बिल्कुल परफेक्ट बैठे। सिलाई लगाते समय बस आपको किनारे पे सिलाई लगानी है। तो फ्रेंड्स सिलाई लगाने के बाद अब इसका जो भी अंदर का एक्स्ट्रा कपड़ा है इसकी आपको कटिंग करनी है। बस आपको रखना है आधा इंच का मार्जिन, बाकी सारे कपड़े की कटिंग कर लें। इसके बाद फ्रेंड्स ये देखिए जहाँ पर भी गोलाई आपको दिख रही है तो उस जगह पर आपको हल्के हल्के से कट लगाने हैं ताकि गले को प्रॉपर इसकी शेप मिल सके। और दोस्तों ये कट इसलिए लगाए जाते हैं ताकि गले को शेप मिल जाए। अगर आप ये कट नहीं लगाओगे तो गले की शेप नहीं आ पाएगी। और कट लगाते समय एक चीज़ का भी ध्यान रखना है कि आपकी सिलाई नहीं कटनी चाहिए। अगर सिलाई कट गई तो फ्रेंड्स आपको गला दोबारा से बनाना पड़ेगा, पूरी मेहनत करनी पड़ेगी। तो ये देखिए इस प्रकार से आप देख सकते हो कि गला जो है हमारा लगभग कंप्लीट है। अब इसमें दोस्तों आपके पास ऑप्शन है, जो मर्जी इसके अंदर क्रिएटिविटी कर सकते हो। सबसे पहले तो आप चाहे इसमें कच्ची सिलाई लगा सकते हो, आप चाहें तो इसमें किनारे की सिलाई भी लगा सकते हो। ये देखिए मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ।
ये लगा रहा हूँ मैं किनारे की सिलाई। मार्जिन सारा इस प्रकार से सेट करते हुए आपको सिलाई लगानी है ताकि कोई झोल ना आए। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो डीप गला है जो इस प्रकार से मैंने बना दिया है और आप इसकी शेप भी देख सकते हो किस प्रकार से इस गले को मैंने बनाया है। अगर आप भी इस तरीके से गले को बनाते हो तो कितना भी डीप गला बनाओगे तो आपके कंधे कभी नहीं गिरेंगे। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की video. अगर आपको video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ video को लाइक करें, चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.